हेलो दोस्तों, डे नंबर 21 100 DAY SERIES। पिछले वीडियो में दैट इज डे नंबर 20 में हमने डिस्कस किया था value added method. Value added method के पहले हमने डिस्कस किया था कि क्यों तीन मेथड है नेशनल इनकम कैलकुलेट करने के। वैल्यू एडेड मेथड के बारे में हमने प्रिकॉशंस भी पढ़ ली। ऐसे कौन से टॉपिक्स हैं जिसपे बहुत ज्यादा फोकस करना चाहिए इंटरमीडिएट गुड्स को कैलकुलेट करते समय, सेल्स कैलकुलेट करते समय, ये सारी चीजें मैंने लास्ट वीडियो में आपको बता दी। हम मूव ऑन करते हैं इनकम मेथड की तरफ। इनकम मेथड में क्या कौन सी बातें ध्यान रखनी है? देखो, डिटेल्ड तो आपको ऑलरेडी नॉलेज है कि, आ, कैसे आपको इनकम मेथड प्रोसीड करना है, क्वेश्चंस में क्या ध्यान रखना है। मेरा पर्पस ये रहेगा इनकम मेथड को थोड़ा अलग एंगल से पढ़ाई करना, अलग एंगल से आपको थोड़ा एनालिटिकल पॉइंट देना। तो चालू करते हैं। सबसे पहले इनकम मेथड की डेफिनेशन की तरफ चलते हैं या मीनिंग की तरफ चलते हैं। डेफिनेशन तो नहीं, meaning. According to this method, all the incomes, पहली बात तो all the incomes that accrue to the factors of production. ध्यान रखना है ये किसको मिल रही है, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। कैसे? By way of wages, profit, rent, interest etcetera are summed up, जोड़ा जाएगा कहां पहुंचने के लिए दोस्तों, नेशनल इनकम पहुंचने के लिए। डे नंबर 20 के वीडियो में पहले मैंने एक चीज समझाई है कि हमारे पास तीन फेज होते हैं national income, circular flow of income के तीन फेज होते हैं। जनरेशन ऑफ इनकम जिसमें प्रोडक्शन एक्टिविटी परफॉर्म हुई थी, वो पिछला मेथड था। फिर ये जो इनकम फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को जनरेट होती है, ये उनको डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है इन द फॉर्म ऑफ ये चार चीजें। तो हमें इस मेथड में हमारा जो पूरा मेन फोकस रहेगा, ये चार इनकम को कैसे बाइफर्केट करना है, ये चार इनकम के ऑल्टरनेटिव नाम है क्या कोई दूसरे, ये चार इनकम के अंदर और कोई इनकम इंसर्ट होने वाली है क्या। तो बेसिकली इनकम मेथड सॉल्व करते समय आपका मेन मोटो क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ से अगर देखा जाए तो मेन मोटो ये होना चाहिए कि कौन कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो इनकम, इनकम, अ, के पॉइंट ऑफ व्यू से वहां पर दिया हुआ है। तो जैसे वेजेस, इंटरेस्ट, प्रॉफिट, अ, लेबर को वेजेस मिल रही है, अ, इंटरेस्ट, रेंट, रॉयल्टी, ये सारी चीजें अपने को समझना है। अब एक चीज समझो, देखो, क्योंकि हमारे पास अगर मैं बात करूं तो हमारे पास फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जो है, हमारे पास फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जो है उन्हें हम चार पार्ट में, अ, डिवाइड करते हैं, ठीक है। ये फैक्टर इनपुट है ना, ये नॉन फैक्टर इनपुट नहीं है। तो हम जो यहां पर इनकम देखने वाले हैं वो नॉन फैक्टर इनपुट के बारे में डिस्कशन ही नहीं करेंगे, हम फैक्टर इनपुट के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहला होता है दोस्तों लेबर, ऐसी हायरार्की तो नहीं है, फिर होता है लैंड, फिर होता है कैपिटल, और फिर होता है दोस्तों एंटरप्रेन्योर। तो जो, अ, अ, जो मैन्युफैक्चरर है, जो प्रोड्यूसर है, इन फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन से सर्विसेज लेने के बाद generation of, generation of income process में जो इनकम जनरेट हो जाती है, ये वो उनको डिस्ट्रीब्यूट करता है। डिस्ट्रीब्यूट करता है तो लेबर को करता है दोस्तों वेजेस, लैंड को करता है रेंट, कैपिटल को करता है इंटरेस्ट और एंटरप्रेन्योर को करता है प्रॉफिट। तो अगर मैं एक प्राइमा फेसी इस मेथड में होने क्या वाला है, अगर वो अपन बात करें तो प्राइमा फेसी ये होने वाला है कि हम सभी इनकम को सम करेंगे, तो मतलब प्रॉफिट, इंटरेस्ट, रेंट और वेजेस, इन सबको सम करेंगे। तो सम करने के बाद जो वैल्यू मिलेगी वो होगी दोस्तों नेशनल इनकम। वो क्या होगी? नेशनल इनकम। अब ध्यान से समझना, यहां एक कैच है, क्योंकि हम टू सेक्टर इकोनॉमी में हैं, क्योंकि हम टू सेक्टर इकोनॉमी में हैं तो मतलब रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड नहीं है यहां पर और गवर्नमेंट नहीं है यहां पर। तो नेशनल इनकम तो तब आएगी ना जब ओपन इकोनॉमी होगा। ओपन इकोनॉमी होगा मतलब जब वो कनेक्ट करेंगे दूसरी कंट्रीज के साथ, पर यहां तो टू सेक्टर इकोनॉमी है। अब टू सेक्टर इकोनॉमी है मतलब हमारा जो आंसर आएगा दोस्तों वो आएगा डोमेस्टिक इनकम। हमारा आंसर क्या आएगा? डोमेस्टिक इनकम। अब अगर हमें नेशनल इनकम कन्वर्ट करना है तो हम टीचर को या फिर क्वेश्चन को पूछेंगे कि भाई क्या तूने फीफा फीटा दिया, क्या तूने रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ जो हम फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के साथ फैक्टर सर्विस प्रोवाइड करेंगे, क्या वो मेरे पास इनकम है? तो इसका मतलब प्राइमा फेसी इन चारों को अगर आप ऐड करोगे तो आपका जो आंसर आएगा वो डोमेस्टिक इनकम आएगा। To reach at national income आपको उसमें फीफा और फीटा के बारे में आपको चीजें क्लियर करनी होंगी, वो पहले ही मैं पढ़ा चुका हूं। तो चलते सीधे मेथड की तरफ। अब ध्यान से समझना, इनकम मेथड का फाइनल आंसर याद रखना आने वाला है एनडीपीएफसी। अभी मैंने बताया क्योंकि टू सेक्टर इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम ये चारों इनकम को जोड़ दें तो टू सेक्टर इकोनॉमी के हिसाब से रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड का केस यहां पर बना नहीं, तो फीफा फीटा की तो बात आई नहीं। तो अब ध्यान से समझते हैं। अगला है, अगर इनकम मेथड में बात करें तो आंसर क्या आने वाला है दोस्तों? एनडीपीएफसी। इस बात को बहुत ध्यान से याद रखेंगे कि आंसर हमेशा इनकम मेथड का, फाइनल आंसर नहीं, इनकम मेथड का आने वाला है एनडीपीएफसी। हमें तीन चीजें देखनी है, तो हमें सबसे पहले इनकम देखनी है लेबर की, फिर हमें देखनी है ऑपरेटिंग सरप्लस, दैट इज हमें देखना है रेंट, इंटरेस्ट और फिर प्रॉफिट, और लास्ट में हमें देखना है मिक्स्ड इनकम, वो अपन बाद में समझेंगे। कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज, पहली बात इस चीज, इस वर्ड को अपन डिस्कस करते हैं। जितने भी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन में लेबर, जितने भी ह्यूमन सर्विस रिसोर्सेज होंगे, वो जो भी सर्विस प्रोवाइड करेंगे वो हमारे एम्प्लॉइज हो गए। तो एम्प्लॉइज को उनके काम के लिए क्या मिलेगा दोस्तों? कंपनसेशन। कंपनसेशन किस किस फॉर्म में मिल सकता है? वेजेस या फिर सैलरी मिल सकती है मोनेटरी फॉर्म में, इन कैश। किस फॉर्म में मिल सकती है दोस्तों? मोनेटरी बेनिफिट्स। मोनेटरी बेनिफिट्स मतलब ऐसे बेनिफिट्स जिनको मनी के फॉर्म में आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो जैसे हो गया सैलरी, हो गया वेजेस, या हो गया कैश अलाउंसेस, या हो गया कैश अलाउंसेस, या हो गया बोनस। लेकिन ध्यान रखेंगे ये सारी चीजें किसमें होनी चाहिए दोस्तों, किसमें होनी चाहिए? मॉनेटरी बेनिफिट में होनी चाहिए, ठीक है। हो सकता है जो हमारा बॉस है वो हमको वेजेस और सैलरी कैश में ना देके, वेजेस और सैलरीज कैश में ना देके किसमें दे रहा होगा दोस्तों? इन काइंड में। अब इन काइंड में दे रहा है, इसका मतलब ये कौन सा बेनिफिट हो जाएगा? नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स। क्या हो जाएगा? नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स। अब एक चीज ध्यान रखो, नॉन मॉनेटरी बेनिफिट है इसका ये मतलब कि ये जो अभी जो हमारे बॉस ने हमें जो वेजेस और सैलरीज दी है, ये हम नॉन मॉनेटरी मतलब इसमें हम कैश में इसको कन्वर्ट नहीं कर पाएँगे, थोड़ी दिक्कत आ सकती है, लेकिन ये काइंड में मिली है। काइंड में क्या क्या मिल सकता है दोस्तों? आपको मिल सकता है रेंट फ्री हाउस। क्या मिल सकता है? रेंट फ्री हाउस। आपको मिल सकता है ट्रांसपोर्ट के लिए कोई कार, ट्रांसपोर्ट के लिए कोई क्या मिल सकती है? कार, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी। अब यहाँ टिफिन, टिफिन मिल सकता है आपको, लंच मिल सकता है फैक्ट्री के टाइम पर जिस समय लंच होगा। लेकिन ये सारी चीजें आपको किसमें मिल रही है? Non monetary benefits. अब एक चीज ध्यान रखना, कोई भी एम्प्लॉय जब भी किसी फैक्ट्री, किसी एंटरप्राइज फर्म में काम करता है तो उसको दो सिक्योरिटी चाहिए। एक उसको चाहिए फिजिकल सिक्योरिटी, जैसे वो तो वर्किंग कंडीशन से आएगी, और एक चाहिए उसको दोस्तों फाइनेंशियल सिक्योरिटी। क्या चाहिए उसको? Financial security. Financial security मतलब जब वो जॉब छोड़े तब उसको आ, या फिर अगर किसी भी चीज की वजह से उसके साथ कुछ हो जाता है तो उसकी फैमिली, क्योंकि उस पर डिपेंडेंट थी, तो family financial point of view से सिक्योर हो जाए। तो क्या होता है, उससे सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट मिलता है। क्या मिलता है? Social security benefit. अब यहाँ पे एक सीन है, ध्यान से समझना दोस्तों, सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स मिलता है। अब एक चीज सोचो, ध्यान से सुनना, अगर मुझे ही सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट में पैसा जमा करना पड़े एज ए एम्प्लॉय, अगर मुझे ही अपने एंटरप्राइज से कोई सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट ना मिले और मैं ही अपने पैसे में से सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट में अपने पैसे को जमा करूँगा, तो सोचो ये तो यार ये यहाँ से पैसा निकलकर इस फंड में आया, तो रहा तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज में ही ना। यहाँ अगर उसको पचास हजार मिला और उस पचास हजार में से पाँच सौ माइनस करके वो यहाँ पे पाँच सौ डाल रहा है, तो क्या उसकी इनकम जनरेट हुई क्या? नहीं हुई। यहाँ से पैसा उठ के इसमें आ गया, मतलब रहा तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज के ही अंदर ना। तो भैया मेरे को ये बताओ, अगर कोई एम्प्लॉय खुद पैसा जमा करेगा, खुद पैसा जमा करेगा तो वो कंट्रीब्यूशन नहीं मानेंगे। तो क्या लिखेंगे? कंट्रीब्यूशन कौन कर रहा है? तुम्हारा बॉस। हाँ ठीक है, बिल्कुल ये कंसीडर होगा क्योंकि अपार्ट फ्रॉम कंपनसेशन एम्प्लॉइज है। अगर मान के चलो आप जमा कर रहे हो एज अ एम्प्लॉय, अगर आप एम्प्लॉय जमा कर रहे हो नहीं कंसीडर करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखनी है, कोई भी थर्ड पार्टी, कोई भी थर्ड पार्टी अगर आपके सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट में पैसा डाले, इंश्योरेंस कंपनी या कोई भी, कोई भी थर्ड पार्टी अलावा, आपके बॉस के अलावा कोई, आप बॉस के अलावा अगर कोई थर्ड पार्टी डालेगा, कंट्रीब्यूट करेगा, तो वो भी, वो भी इस कंट्रीब्यूशन में नहीं आने वाला। रीजन, ये आपका बॉस नहीं है, ये थर्ड पार्टी है। तो बॉस, अ, कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, आएगा, आप कंट्रीब्यूट कर रहे हो, नहीं आएगा। आगे चलते हैं, ध्यान से समझना। ये जो इनकम होती है दोस्तों, ये वाली इनकम जो होती है ना, वो एंटरप्रेन्योरशिप या, अ, आप जो प्रॉपर्टी देते हो सामने वाले को, प्रॉपर्टी देते हो, रेंट पे देते हो, हायर, हायर करते हो, या फिर आप जो एंटरप्रेन्योरशिप हो, या मतलब बेसिकली आप जो पूरा फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को पे करने के बाद जो रेसिडुअल इनकम बचती है, जो बचता है आपके पास, वो जो आपके पास आता है वो सारा ऑपरेटिंग सरप्लस होता है। नाम ही है यहां पर दोस्तों, नाम ही क्या लिखा है, ऑपरेटिंग सरप्लस। नाम क्या लिखा है, ऑपरेटिंग सरप्लस। अब ऑपरेटिंग सरप्लस में सबसे पहला आता है दोस्तों, सबसे पहले जो वैल्यू आती है वो आती है rent and royalty, rent and royalty, फिर आता है दोस्तों इंटरेस्ट, और फिर आता है प्रॉफिट। अब ध्यान से कुछ बातें अपन इंटरेस्ट और रॉयल्टी के बारे में समझते हैं, समझते हैं, ध्यान से सुनना। रॉयल्टी है और इंटरेस्ट है। तो सबसे पहले मैं आपको रेंट और रॉयल्टी के बारे में समझाता हूं। देखो ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं है। रेंट मतलब, रेंट मतलब कोई भी प्रॉपर्टी आपने रेंट पर ली, आपने दी, सॉरी, प्रॉपर्टी रेंट पर दी, वहां से आपको रेंटल इनकम हो रही है। अब वो चाहे एक्चुअल इनकम हो, चाहे इंप्यूटेड इनकम हो, चाहे वो इंप्यूटेड इनकम हो, एक्चुअल हो इंप्यूटेड हो, ये तो आपको इंक्लूड करना है। अब रॉयल्टी क्या होता है, किसी भी use of sub soil asset, sub soil asset आप इसको यूज करोगे तो उसके लिए आपको क्या देना पड़ेगा दोस्तों, रॉयल्टी। ये दोनों ही पॉइंट ज्यादा इलॉबरेटेड नहीं है ना, आपको याद रखना है, लेकिन वर्ड याद रखना है एक्चुअल इंप्यूटेड रेंट के केस में, रॉयल्टी में use of sub soil asset. लेकिन टेंशन है दोस्तों किसके साथ पता है, इंटरेस्ट के साथ। किसके साथ है, इंटरेस्ट के साथ। अब ध्यान से क्या इंक्लूड होता है क्या नहीं इंक्लूड होता वो डिस्कस करते हैं। Interest paid by, interest paid by firm, firm कोई भी हो सकता है, private government, to household, और interest paid by bank to individual will be included in the interest income. मतलब अगर मुझे, मैं इंडिविजुअल हूं, मैं हाउस होल्ड हूं, मुझे अगर प्राइवेट सेक्टर, बैंक, गवर्नमेंट कोई भी मुझे अगर इंटरेस्ट इनकम दे रही है तो yes it will be included in interest part. लेकिन interest paid by household, मैं अगर मैं अगर बैंक को लोन दे रहा हूं, क्योंकि ये तो लोन किस पर्पस के लिए दोस्तों, कंजम्पशन पर्पस के लिए, तो ये इंक्लूड नहीं होने वाला है ना, ना इंक्लूड नहीं होगा। Yes, it will be included. Interest paid by one firm to another, नहीं, ये प्रोडक्शन पर्पस के लिए यूज नहीं हो रहा है। Interest paid by government on public debt और interest paid by consumer as such interest is paid on the loans taken for consumption purpose, ये दोनों ही हम कंसीडर नहीं करेंगे ना। तो इंटरेस्ट सिर्फ एक आ रहा है, कौन सा इंटरेस्ट आ रहा है देख लो। अगर as a consumer, as a individual मुझे प्राइवेट सेक्टर, गवर्नमेंट या फिर कोई भी बैंक मुझे इंटरेस्ट देगी, वो इंटरेस्ट कैलकुलेट होने वाला है, सॉरी इंक्लूड होने वाला है। Apart from that interest consider हम नहीं करेंगे। अब चालू करते हैं प्रॉफिट। प्रॉफिट के बारे में डिस्कस करते हैं। प्रॉफिट ध्यान से सुनना दोस्तों, जो प्रॉफिट का पार्ट होता है ये किसको मिलने वाला होता है? एंटरप्रेन्योर को। ये किसको मिलने वाला होता है? एंटरप्रेन्योर को। और वो कब मिलने वाला होता है? रेसिडुअल इनकम होती है। क्या होती है? रेसिडुअल इनकम। रेसिडुअल इनकम मतलब क्या होता है कि क्या है ना भाई, जितना भी कमाता है, जो भी कमाता है, जो भी रेवेन्यू होता है, उसमें से सबसे पहले तो जितने भी फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, all the factors of production, उनको ये पे करता है। उनको क्या करता है? पे करता है। उसके बाद जो अमाउंट बचता है वो उसके हाथ में किस फॉर्म में बचता है दोस्तों? प्रॉफिट के पार्ट में। तो हम उसी प्रॉफिट के बारे में बात करने वाले हैं, उसी रेसिडुअल इनकम के बारे में बात करने वाले हैं। तो ध्यान से सुनना दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट रहता है प्रॉफिट वाला पार्ट। प्रॉफिट में, प्रॉफिट में ध्यान से समझेंगे, प्रॉफिट तीन पार्ट में आता है। किस पार्ट में आता है? तीन। कौन से कौन से? ध्यान से समझो। सबसे पहला होता है, सबसे पहला हो जाएगा बिजनेस का कॉर्पोरेट टैक्स। बिजनेस का कॉर्पोरेट टैक्स। तो अब ध्यान से सुनना ना, प्रॉफिट मान के चलो 2000 करोड़ है, तो उसमें से आपने 100 करोड़ दे दिया, 100 करोड़ दे दिया क्या दोस्तों? कॉर्पोरेट टैक्स। फिर आप इसमें से दो काम कर सकते हो। अगर इस साल आपको डिविडेंड देना है तो आप डिविडेंड दे दीजिए इसमें से 900 करोड़। और अगर आप इसको बाकी पैसे को रिटेन करना चाहते हो in the form of reserves and surplus, तो वो पार्ट बन जाएगा दोस्तों जो आपने डिविडेंड नहीं डिस्ट्रीब्यूट किया, तो ये हो जाएगा 1000 करोड़। अब इसके ऑल्टरनेटिव नाम की तरफ जाएंगे तो आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। ऑल्टरनेटिव नाम में देखो, डिविडेंड जो है ना, ऐसा प्रॉफिट का पार्ट जो आपने क्या कर दिया दोस्तों, डिस्ट्रीब्यूटेड। ये डिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है जो आपने शेयर होल्डर्स को, किनको बांटा है? शेयर होल्डर्स को on the basis of their share के रेशियो आपने उनको पे कर दिया। और जो पार्ट अगले साल आप ग्रोथ के लिए रखना चाह रहे हो, जो अगले साल आप इन्वेस्टमेंट री इन्वेस्टमेंट के लिए रखना चाह रहे हो, वो जो री इन्वेस्टमेंट के लिए आप पैसा रख रहे हो वो क्या हो जाएगा दोस्तों? अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। क्या हो जाएगा? इसको मैं बोलूंगा अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। ऐसा प्रॉफिट जो आपने किसी भी शेयर होल्डर को या किसी को भी आपने डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया। तो प्रॉफिट निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? आपको ये तीनों अमाउंट जोड़नी पड़ेगी।
तो प्रॉफिट निकालने के लिए आपको 100 प्लस 900 प्लस 1000 वो मिलके क्या आएगा दोस्तों, प्रॉफिट हजार, 2000 करोड़। तो ध्यान रखना ये एंटरप्रेन्योर की इनकम है। अब बात करते हैं मिक्स्ड इनकम की। मिक्स्ड इनकम जो होता है वो ऐसा फैक्टर इनकम बंदे को मिला है या किसी इंसान को मिला है। देखो मिक्स्ड इनकम सिर्फ और सिर्फ एक ही इंसान की होती है, वो है सेल्फ एम्प्लॉयड बंदे की। अगर सेल्फ एम्प्लॉयड बंदे को कोई भी इनकम मिल रही है तो वो ऐसी फैक्टर इनकम है जिसे हम बाइफरकेट नहीं कर सकते। क्या नहीं कर सकते? बाइफरकेट नहीं कर सकते। बाइफरकेट इसलिए नहीं कर सकते, उसमें वेजेस भी इंक्लूडेड है, उसमें रेंट भी इंक्लूडेड है और उसमें प्रॉफिट भी इंक्लूडेड है। अब देखो सर इसका एग्जांपल बता दीजिए थोड़ा सा। एग्जांपल ये है, अगर कोई भी सेल्फ एम्प्लॉयड बंदा है उसको अपने कस्टमर से सर्विसेज के बाद देने के बाद कस्टमर से 1000 मिलता है और वो सेल्फ एम्प्लॉयड है। सेल्फ एम्प्लॉयड है मतलब ध्यान से सुनना, ना तो वो, अ, अ, लेबर है, वही बॉस भी है। अब एज अ सेल्फ एम्प्लॉयड आपको ही बिजनेस के बहुत सारे डिस्कशन करने, बहुत सारे डिसीजंस लेने। अगर आप खुद ही डिसीजन ले रहे हो तो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन तो आप ही हो चारों, आप ही लेबर भी हो, आप ही एंटरप्रेन्योर भी हो, आपने ही कैपिटल लगाया है और आप ही आप अपने लैंड के ओनर हो। इसका मतलब यहां पर जब आप, अ, फैक्टर इनकम को, सेल्फ एम्प्लॉयड की इनकम को बाइफरकेट नहीं कर पाते तो उस इनकम को क्या बोलते हैं? मिक्स्ड इनकम। अब एक चीज ध्यान से समझो, आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले क्वेश्चन में कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय ढूंढना है, फिर ऑपरेटिंग सरप्लस के लिए तीन चीजें ढूंढनी है, rent royalty plus interest plus profit, और फिर मिक्स्ड इनकम ढूंढना है। लेकिन एक बात ध्यान रखनी है, कुछ प्रिकॉशंस हैं जो आपको मिस आउट नहीं करने हैं। इसमें प्रिकॉशन नंबर वन है, ध्यान से समझना, ट्रांसफर इनकम। किसी भी टाइप की कोई ट्रांसफर इनकम इनकम मेथड में नहीं यूज करेंगे, क्योंकि वो पहली बात वो यूनिलेटरल है, यूनिलेटरल है। अब यूनिलेटरल है इसका मतलब वो प्रोडक्टिव पर्पस के लिए नहीं है, और प्रोडक्टिव पर्पस के लिए नहीं है तो भैया वो अर्न्ड इनकम ना होके it's just a received income. तो किसी भी टाइप की ट्रांसफर इनकम हम गिफ्ट, चैरिटी, ये सारी चीजें डोनेशन कंसीडर नहीं करेंगे। Income from, income from sale of second hand goods will not be included. अब ध्यान से समझो, 2022 और 2024, 2022 में ए ने अपनी एक्टिवा, अपनी एक्टिवा बी को सेल कर दी, बी को सेल कर दी, तो ये तो उस साल पे फर्स्ट टाइम सेल हुआ है। फर्स्ट टाइम सेल हुआ है मतलब ये उस साल के करंट फ्लो, पहली बार, पहली बार current flow of national income बोल लो या फिर डोमेस्टिक इनकम में बोल लो, पहली बार ऐड हो गई। लेकिन अब अगर बी 2024 में बी सी को फिर सेल करता है <coughs> तो ये सेकंड सेल है, सेकंड सेल है ना, तो इसे हम इस इनकम को करंट फ्लो में यूज नहीं कर सकते, ये इस साल के नेशनल इनकम में कनेक्टेड नहीं है। तो अब ध्यान से समझना, अब ध्यान से समझना, सबसे इंपॉर्टेंट बात, कोई भी सेकेंड हैंड गुड्स से मिलने वाली income will not be included as it is. First sale में वो ऑलरेडी उस इनकम को इंक्लूड पहली बार कर चुके हैं इनकम। लेकिन एक चीज ध्यान से समझना दोस्तों, अगर बी जो है, बी जो है सी को सेल करने के लिए किसी इंसान को कमीशन देता है कि हाँ भाई तू मुझे एक परचेसर ला के दे दे, तो ये कमीशन तो इस साल पहली बार यूज हो रहा है। तो एनी कमीशन, एनी कमीशन और ब्रोकरेज, और ब्रोकरेज जो उस साल पहली बार यूज होने वाला है, उस साल फर्स्ट टाइम यूज होने वाला है, तो उसको हम लोग कंसीडर करेंगे फर्स्ट टाइम। भैया कमीशन ब्रोकरेज तो पहली बार जा रहा है ना, तो ध्यान रखना। फिर लिखा है income from share, uh, sale of share bonds, uh, debenture will not be included. Reason, ये सिर्फ एक मेयर पेपर क्लेम है, ये सिर्फ और सिर्फ पेपर क्लेम है, यहां पर actual money, actual money transfer नहीं हुआ, यहां पर सिर्फ टाइटल ट्रांसफर हुआ है। क्या ट्रांसफर हुआ है? सिर्फ और सिर्फ transfer of paper claim, transfer of paper claim या फिर ओनरशिप ट्रांसफर हुई है बेसिकली। तो अब ध्यान से समझो, अगर शेयर, बॉन्ड्स और डिबेंचर का परचेज और सेल दिया है उसको इंक्लूड मत करना। लेकिन उससे रिलेटेड अगर किसी ने कमीशन, जैसे भैया अगर आप ग्रो ऐप में जाओगे या फिर आप जीरोधा में जाओगे या किसी में भी जाओगे परचेज और सेल करने के लिए, तो वो लोग आपसे कमीशन और ब्रोकरेज चार्ज करेंगे। तो वो क्योंकि इस साल पहली बार चार्ज हुआ है, current flow of goods and services में इंक्लूड होगा। तो ये कमीशन वाले में दो पॉइंट में, income from sale of second hand goods में कमीशन इंक्लूड होगा, income from sale of share bonds and debenture में कमीशन और ब्रोकरेज इंक्लूड होगा। विंडफॉल गेन, विंडफॉल गेन मतलब होता है अनप्रोडक्टिव पर्पस, अनप्रोडक्टिव एक्टिविटी से होने वाली, अ, इनकम, तो इसको हम इनकम मेथड में कंसीडर नहीं करेंगे। एग्जाम्पल के लिए, जैसे एग्जाम्पल के लिए हो गया, अ, कोई भी, अ, गैम्बलिंग, गैम्बलिंग या फिर कोई भी प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे होने वाला आपको रेस हॉर्स से आपको इनकम हो रही है, ये सारी जो इनकम होती है इसको हम लोग कंसीडर नहीं करेंगे। Imputed value of services provided by owners of production units will be included. Reason being, owners of production खुद सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, तो उस, जो उस इनकम, उस, उस चीज से होने वाली जो इनकम रहेगी, एग्जाम्पल के लिए ध्यान से सुनना, अगर उसने कैपिटल लगाया, उसने कैपिटल लगाया और उससे उसको इंटरेस्ट मिल रहा है, तो yes it will be included, क्योंकि वो उसकी इनकम है, इट विल बी इंक्लूडेड। भले लेकिन एक दिक्कत है, अगर ये लोन उसको बाहर से मिला होता तो इंटरेस्ट का परसेंटेज पता चलता, लेकिन ये तो खुद ओनर ने प्रोवाइड किया है ना, तो हमें इसकी एक्चुअल वैल्यू नहीं पता, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, इंप्यूटेड वैल्यू। लोन की वैल्यू पता है, इंटरेस्ट की वैल्यू नहीं पता है, क्योंकि ये पैसा उसने मार्केट से नहीं लिया बल्कि उसने खुद प्रोवाइड किया, तो इंटरेस्ट की जो इंप्यूटेड वैल्यू होगी वो यूज करेंगे। And payment out of past saving, जैसे मान के चलो capital gain tax, कैपिटल गेन टैक्स हो गया या डेथ ड्यूटी या गिफ्ट टैक्स हो गया, ये सारे जो पास्ट सेविंग जो इनकम से अराइज होती है, कहां से अराइज होती है दोस्तों? पास्ट इनकम से जो सेविंग अराइज होती है या पास्ट इनकम से आप कुछ भी पे करते हो, इसको आप कंसीडर इनकम मेथड में नहीं कर सकते। तो आपको ध्यान रखना है सिर्फ और सिर्फ तीन चीजें, compensation of employees, operating surplus और मिक्स्ड इनकम। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है, जो आंसर आएगा वो एनडीपीएफसी आएगा, क्योंकि मैंने बोला था कि हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो in house, in the within the country बात करें इनकम जनरेशन का, क्योंकि हमने अभी तक चैप्टर टू सेक्टर इकोनॉमी से ही डिस्कस किया है। यहां पे खत्म होता है दोस्तों इनकम मेथड। चलो चालू करते हैं डे नंबर 22 एक्सपेंडिचर मेथड के साथ।